अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? इंशाअल्लाह सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। तो आज हम आपको गोश्त और गवार की फली बताने वाले हैं झटपट से फ्रेंड। तो चलिए वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, हमने यहाँ पर गवार की फली साफ़ करके धोकर कढ़ाई में ऐड की, इसको हम फ्राई कर रहे हैं। और ये चूल्हा है, ये गाँव की रेसिपी है फ्रेंड, तो चूल्हे पे ही हम बना रहे हैं। तो इसको अच्छे से फ्राई करना है, फिर इसके अंदर हम ऑयल डालेंगे। पहले अच्छे से इसका पानी ड्राई होने दीजिए और फिर इसके अंदर एक चम्मच ऑयल डाल दीजिए, फिर इसको अच्छे से फ्राई होने दीजिए। तो कम से कम दो से तीन मिनट में ये बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएगी। ये देख सकते हो आप, इस तरह से इसको फ्राई करना है। ग्रीन ग्रीन जब कलर दिखने लगेगा तो आप समझ जाइए अच्छे से ये फ्राई हो चुकी है। फ्राई होने के बाद और भी ग्रीन दिखने लग जाती है। तो ये फ्राई होने के बाद हम इसको निकाल रहे हैं। आप देख सकते हो कितने अच्छे से ये फ्राई हो चुकी है। फुल फ्लेम पर इसका फ्लेम फुल ही था तो उस पर हमने फ्राई किया है फटाफट से। तो ये देख लीजिए, एक हमने प्याज ली बड़ी साइज़ की, इसको ऑमलेट की प्याज की तरह कट किया है और कढ़ाई में ऐड किया है। इसके अंदर ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल आप आपके हिसाब से भी ले सकते हो फ्रेंड्स, आपको कैसा पसंद है वो हिसाब से आप ऐड कर सकते हो। तो हम यहाँ पर दो से तीन चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। तो तीन चम्मच हमने ऑयल ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे प्याज को। और ये हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट है, दोनों साथ में हमने फ्रेश अभी अभी तैयार किया है, ये ऐड करेंगे। ये मिर्ची थोड़ी तीखी है तो हमने डेढ़ चम्मच ऐड किया है। मिर्च भी आप आपके हिसाब से ले सकते हो फ्रेंड्स। हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट डेढ़ चम्मच हमने ऐड किया है। टमाटर दो लिए हमने मीडियम साइज़ के, इसको इस तरह से रफली कट किया है। फ्राई की हुई गवार फली ऐड कर देंगे। झटपट से ये बनकर तैयार हो जाएगी फ्रेंड। बहुत ईजी रेसिपी है, बहुत टेस्टी है खाने में, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देख लीजिए। हरी मिर्च का कच्चापन जाने तक हमने इसको फ्राई किया, उसके बाद गवार फली ऐड की है। नमक ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे नमक डालकर। और अभी मीडियम फ्लेम पर इसको पका लेंगे। पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। दो से तीन मिनट इसको इस तरह से हम चलाते हुए पका लेंगे तो बहुत जल्दी से टेंडर हो जाती है फ्रेंड्स। तो ये बॉईल करके रखा हुआ गोश्त हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है। हल्दी, नमक, अदरक, लहसुन का पेस्ट डालकर गोश्त हमने बॉईल करके रख दिया था। अभी हमने इसके अंदर गोश्त भी ऐड किया, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो बड़ा सा बाउल भर के हमने यहाँ पर गोश्त ऐड किया है। आधा किलो हमारी गवार फली है। तो दो से तीन मिनट पकने दिया। थोड़ी सी हल्दी हम इसके अंदर ऐड करें क्योंकि गोश्त में तो हमने हल्दी ऐड की थी, थोड़ा सा हमको कम लग रहा था तो आधा चम्मच हमने हल्दी ऐड की है। हल्दी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको पकने देंगे। इसी तरह से ये पकते हुए अच्छे से टेंडर भी हो जाए हो जाएगी और हमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपके सामने आप देख लीजिएगा, बिल्कुल भी पानी नहीं ऐड करना है।
ढककर हम इसको पका लेंगे तो झटपट हमारी गवार फली बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये देख लीजिए, तीन से चार मिनट हमने इसको ढककर पकने दिया है तो गवार फली हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। देखा ना फ्रेंड्स, आपने कितने झटपट हमने इसको बनाकर तैयार कर लिया है। तो आप भी ट्राई कीजिए, बहुत ईजी रेसिपी है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इस तरह से बॉईल करके आप गोश्त रख दोगे पहले से तो फटाफट हमारी सब्जियाँ बनकर तैयार हो जाती है। कोई भी सब्ज़ी आप बना रहे हो तो झटपट से बना सकते हो गोश्त बॉईल होने के बाद। तो ये हमारी झटपट वाली रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ईजी तरीके से आज की रेसिपी हमने आपके साथ शेयर की है। कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। हमने इसको सर्व किया है चावल की रोटी के साथ। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फ्रेंड। तो चलिए मिलते हैं हम बहुत जल्द इंशाल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।